चलिए जानते हैं आज शाम की हिमाचल प्रदेश के सभी जिलों की सिलेक्टेड काम की बड़ी खबरों को। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। आईजीएमसी में अब नहीं रुकेंगे कर्मियों के तनख्वाह संबंधी बिल। जय इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल में कार्यरत सैकड़ों कर्मचारियों के तनख्वाह और अन्य रूटीन बिलों को अब नहीं रोका जाएगा। सोमवार को आईजीएमसी में कॉलेज प्राचार्य डॉक्टर सीता ठाकुर की अध्यक्षता में हुई बैठक में यह फैसला लिया गया। वहीं आपको बता दें कि प्राचार्य ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि कोई भी किसी भी अधिकारियों के काम में दखल नहीं देगा। हिमाचल में एक और ऑडियो वायरल, राकेश पठानिया व प्रेम कुमार धूमल का जिक्र कर रही महिला नेता। जय हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव की मतदान प्रक्रिया संपन्न होने के बाद डलहौजी विधानसभा क्षेत्र में एक ऑडियो वायरल हुआ है। वायरल ऑडियो में एक महिला नेता व एक कार्यकर्ता के बीच बातचीत हो रही है। बातचीत से स्पष्ट है कि यह ऑडियो मतदान से पहले का है, जिसमें महिला नेता अपने ही दल के प्रत्याशी के विरोध में कार्यकर्ता से बात कर रही है। आठ दिसंबर को ग्यारह बजे साफ हो जाएगी हिमाचल की नई सरकार की तस्वीर। जय हिमाचल प्रदेश में चौदहवीं विधानसभा के गठन के लिए मतगणना आठ दिसंबर को सुबह आठ बजे पोस्टल बैलेट के साथ शुरू होगी। साढ़े आठ बजे से ईवीएम से मतगणना शुरू हो जाएगी। हर राउंड के बाद जानकारी दी जाएगी कि प्रत्याशी को कितने मत मिले। प्रदेश की सभी अड़सठ विधानसभा सीट के लिए एक साथ अड़सठ स्थानों पर मतगणना होगी। रुझान सुबह पौने नौ बजे से आने शुरू हो जाएंगे और ग्यारह बजे तक तस्वीर साफ होने की संभावना है। रोहतांग दर्रा पर्यटकों के लिए बंद, दीदार के लिए अब मई तक करना होगा इंतजार। जे रुक रुक कर हो रही बर्फबारी, लगातार गिरते तापमान और सड़क पर फिसलन बढ़ने की वजह से रोहतांग दर्रा बंद कर दिया गया है। कोठी से आगे वाहनों को ले जाने पर रोका रोक लगा दी गई है। वहीं गुलाबा बैरियर को भी कोठी हस्तांतरित किया गया है। रोहतांग के दीदार के लिए सेनानियों को अब मई तक का इंतजार करना पड़ेगा। क्रिसमस और न्यू ईयर के लिए होटलों में एडवांस बुकिंग शुरू। जे व्हाइट क्रिसमस की आस में बड़ी संख्या में सैलानी क्रिसमस पर शिमला पहुंचने वाले हैं। क्रिसमस और न्यू ईयर के लिए होटलों में कमरों की एडवांस बुकिंग शुरू हो गई है। शिमला के अलावा कुफरी, नारकंडा, मशोबरा और नालदेहरा के होटल और होम स्टे की बुकिंग में तेजी आई है। इस वीकेंड पर भी सैलानियों की भारी भीड़ उमड़ने की उम्मीद है। हिल्स क्वीन शिमला में विंटर टूरिस्ट सीजन ने रफ्तार पकड़नी शुरू कर दी है। वहीं क्रिसमस और न्यू ईयर मनाने के लिए शहर में बड़ी संख्या में सैलानियों के पहुंचने की उम्मीद है। वीकेंड पर भी शहर में सैलानियों की आमद बढ़नी शुरू हो गई है। छब्बीस नवंबर को संयुक्त किसान मंच करेगा राजभवन मार्च। जय संयुक्त किसान मंच के सह संयोजक संजय चौहान ने बताया कि संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर 26 नवंबर को देश भर में राजभवन मार्च किया जा रहा है। वहीं संयुक्त किसान मंच में प्रदेश के सभी किसान बागवान संगठनों से राजभवन मार्च में शामिल होने का आह्वान किया है। उपभोक्ता आयोग ने इंश्योरेंस कंपनी को दिए दो लाख छिहत्तर हजार रुपये अदा करने के आदेश। जय हिमाचल प्रदेश राज्य उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग ने क्षतिग्रस्त वाहन के क्लेम के लिए वाहन मालिक को हकदार ठहराया है। जिला उपभोक्ता आयोग मंडी ने बालक राम की याचिका को खारिज कर दिया था। आयोग ने इंश्योरेंस कंपनी को दो लाख छिहत्तर हजार एक सौ छियासी रुपये अदा करने के आदेश दिए हैं। इस राशि पर नौ फीसदी ब्याज देने को भी कहा गया है। आयोग ने बीस हजार मुआवजा और दस हजार रुपये मुकदमेबाजी खर्च देने के आदेश भी दिए हैं। वहीं निर्णय की अनुपालना के लिए आयोग ने इंश्योरेंस कंपनी को पैंतालीस दिनों का समय दिया है।
लाहौल में जमने लगी चंद्रभागा नदी, टूरिस्ट के लिए बंद हुआ रोहतांग पास। जय हिमाचल प्रदेश में शुष्क ठंड पड़ने लगी है। नवंबर के मध्य में बारिश और बर्फबारी के बाद अब मौसम साफ बना हुआ है और शुष्क ठंड पड़ रही है और पारा भी गिर रहा है। आलम यह है कि सूबे के सात इलाकों में शिमला से ज़्यादा ठंड महसूस की जा रही है। वहीं लाहौल स्पीति में पारा गिरने से अब चंद्रभागा नदी जमने लगी है। साथ ही बर्फबारी और पानी जमने का सिलसिला शुरू हुआ है और अब मनाली प्रशासन ने रोहतांग पास को बंद कर दिया है। अब अगले साल मई में गर्मियों के मौसम में भी रोहतांग पास खोला जाएगा। मनाली पुलिस ने गुलाबा से अपनी चेक पोस्ट हटा दी है। बिहार के तीसरे आरोपी ने भी किया आत्मसमर्पण, अभ्यर्थियों को पेपर बेचने का आरोप। जय हिमाचल प्रदेश पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले में बिहार के तीसरे आरोपी ने भी मंगलवार को अदालत में आत्मसमर्पण कर दिया है। जांच टीम की लिस्ट में यह आरोपी वांटेड था। अदालत ने इसे पाँच दिन की पुलिस रिमांड पर भेज दिया गया है। आरोप है कि भरत कुमार निवासी वार्ड नंबर 28 गांव लखीसराय ने अपने साथियों अभिनीत और वेद प्रकाश के साथ मिलकर पैसे लेकर पेपर को अभ्यर्थियों को बेचा था। वहीं बिहार से ही संबंध रखने वाले अभिनीत कुमार और वेद प्रकाश बीते गुरुवार को आत्मसमर्पण कर चुके हैं। दुष्कर्म मामले में आरोपी डॉक्टर की जमानत याचिका खारिज। जय हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने दुष्कर्म के मामले में नामजद और आरोपी डॉक्टरों की जमानत याचिका खारिज कर दी है। न्यायाधीश सत्येंद्र वेद ने मामले से जुड़े रिकॉर्ड का अवलोकन के बाद पाया कि प्रथम दृष्टि में दोनों आरोपियों का इस अपराध में शामिल होना प्रतीत होता है। इन्हें जमानत पर रिहा किया जाना उचित नहीं है। दोनों के खिलाफ नाबालिग से दुष्कर्म के संगीन आरोप लगाए गए हैं। विश्व मत्स्यिकी दिवस पर हिमाचल को मिला पहला पुरस्कार, पहाड़ी राज्यों में किया सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन। जय विश्व मत्स्यिकी दिवस 2022 के अवसर पर भारत सरकार और राष्ट्रीय मत्स्यिकी विकास बोर्ड हैदराबाद द्वारा स्वामी विवेकानंद ऑडिटोरियम दमन में कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें पिछले तीन वर्षों 2019-20 से 2021-22 के दौरान सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों को पुरस्कृत किया गया। मांझी खड्ड के ऊपर से गुजरेगा गगल एयरपोर्ट का इकतीस मीटर रनवे। जे पहाड़ी राज्य हिमाचल प्रदेश की कनेक्टिविटी के मुख्य आधार पर कांगड़ा गगल एयरपोर्ट के विस्तारीकरण में तेरह मीटर रनवे को बढ़ाकर इकतीस मीटर का बनाया जाएगा। इसके लिए मांझी खड्ड का तटीकरण कर उसमें स्लैब भी बनाई जाएगी। इसके साथ ही क्षेत्र के नवासी भवन विस्तारीकरण की जद में आएंगे। वहीं फोरलेन को डाइवर्ट किए जाने के प्लान पर भी विस्तार से काम किया जा रहा है। गगल सहित आसपास के क्षेत्रों में बिजली के हाईटेंशन तारों को हटाने व अंडरग्राउंड करने के प्लान पर भी काम किया जा रहा है। कांगड़ा एयरपोर्ट के विस्तार की प्रस्तावित परियोजना के कार्यान्वयन में केंद्रीय जल और विद्युत अनुसंधान शाला पुणे की विशेषज्ञ सेवाएं ली जाएंगी। ग्लेशियर की चपेट में आए पर्वतारोही को तलाशेगा ड्रोन, फ्रेंडशिप पीक पर तीसरे दिन भी रेस्क्यू टीम खाली। जी शिमला के पर्वतारोही आशुतोष की खोज के लिए मंगलवार को अटल बिहारी वाजपेयी पर्वतारोहण संस्थान सहित adventure to R operators association Kullu Manali की टीम फ्रेंडशिप पीक की अलग अलग दिशा में रवाना हुई थी।
वहीं एसडीएम मनाली डॉक्टर सुरेंद्र ठाकुर भी टीम के साथ घटनास्थल की ओर रवाना हुए थे। हालात का जायजा लेने के बाद एसडीएम दोपहर बाद मनाली लौट आए, जबकि टीम ने घटनास्थल के समीप जाकर बेस कैंप बना लिया। अटल बिहारी वाजपेयी पर्वतारोहण एवं खेल संस्थान की टीम अब ड्रोन कैमरे की मदद से लापता पर्वतारोही की तलाश करेगी। हालात को देखते हुए रेस्क्यू टीम ने बर्फ से ढकी चोटी पर रहना उचित समझा। हालांकि अभी यह पता नहीं चल पाया है कि पर्वतारोही हिमस्खलन में दबा है या हिमस्खलन के साथ खाई की ओर लुढ़क गया है। चलिए वही चलते हैं आज शाम की आखिरी खबर। खाई में गिरने से बची एचआरटीसी बस, कुल्लू से केलांग जा रही गाड़ी में तकनीकी खराबी आने से हादसा। जब जिला कुल्लू से जिला लाहौल स्पीति के मुख्यालय केलांग जा रही एचआरटीसी की बस दालंग के समीप कैंची मोड़ में अचानक दुर्घटनाग्रस्त हो गई। गनीमत यह रही कि बस अनियंत्रित होकर मिट्टी के ढेर पर अटक गई, वरना खाई में गिरने से बड़ा हादसा हो सकता था। दुर्घटना में सभी यात्री सुरक्षित हैं। मिली जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि बस बत्तीस सवारियों को लेकर कुल्लू से केलांग के लिए रवाना हुई थी। गोंधला और दालंग के बीच कैंची मोड़ पर अचानक अनियंत्रित होकर सड़क से बाहर निकल गई। चालक ने मुस्तैदी दिखाते हुए तुरंत हैंड ब्रेक लगा दी, जिस कारण बस खाई में गिरते गिरते बच गई। दोस्तों, आज की शाम की खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।